हेलो एब्रोबन हाव यू डोइंग आपका स्वागत करता हूं ट्रूकार इंडिया में आज थोड़ा डिफरेंट है अज मुझे अपनी कार में वीडियो बनानी पड़ रही है और यह इंट्रो रिकॉर्ड करना पड़ रहा है कि बाहर काफी बारिश हो रही है डेली में उसका प्राइसिंग अब रिवील कर दिया गया है आम पबलिक के लिए उसकी बुकिंग्स ओपन है पहले भी ओपन थी मगर अब आप उसे खरीच सकते हैं इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा टाटा नेक्सन की सारे वेरियंट की सही जानकारी जिसमें की फीचर्स प्र सबसे पहले इसका एक ओवर्वीव जिसमें लेंथ है 3994 mm, वील बेस है 2498 mm, साधी ग्राउंड क्लेंस मिलता है 209 mm का और बूट स्पेस है 350 लीटर्स का इसके अंदर पांच लोगों के बैठने की केपेसिटी है, साथ ही 44 लीटर का फ्यूल टैंक केपेसिटी भी मिलेगा, इसके अंदर दो इंजन आप्शन मिलेंगे 1.2 लीटर पेट्रोल एंद 1.5 लीटर डीजल इंजन, साथ ही देखे तो इसके दोनों ही पावर सेम है 108 भी पी का, मगर इसके अंदर टॉर्क डिफरेंट मिलेगा, 170 न्यूटन मिलेगा पेट्रोल में, और 260 न्यूटन मिलेगा डीजल में, साथ इसका डिस ब्रेक्स फ्रेंड में मिलेंगे, पीछे ट्रंप ब्रेक्स मिलेंगे, और इसके अंदर 6-speed manual gearbox आएगा, और हो सकता है 6 महीने बाद, automatic gearbox में मिले, पेट्रोल में, तो सबसे पहला variant है XE, जिसका पेट्रोल में प्राइस है 5,85,000 रुपीज और डीजल में प्राइस है 6,85,000 रुपीज, और इसके अंदर काफी कुछ फीचर मिलेगा, जैसे की white ceramic finish, जो की line काफी मशूर हुई थी tartan action पे, वो fog line design के आसप आपको LED tail lamps मिलेंगे, साथी door side body cladding भी मिलेगी, जो की छोटे मोटे scratch से बताएगी, और साथी wheel cover single tone color में मिलेगा, और साथी interior three different colors में होगा, साथी front two power windows मिलेंगे, और front में cup holders भी मिलेंगे, चारो दर्वाजों में bottle holder भी मिलेंगे, साथी front two umbrella holders भी मिलेंगे, उसके अलावा glove box मिलेगा, जिसके अंदर two cup holders होंगे, और एक tray होगा, साथी एक card holder भी होगा, और इसी के साथ multi information display मिलेगा, instrument cluster में, जहाँ पर multi drive modes का भी option आता है, जिसके अंदर eco, city, sports आप select कर सकते हैं, और इसके अंदर manual AC का भी option मिलेगा, अब अगला variant है XM, जिसका petrol में price है 6,50,000 पिछले variant से 65,000 रुपीज मेंगा है, और डीजल में 7,39,000 रुपीज जो कि पिछले variant से 54,000 रुपीज मेंगा है, इसके अंदर आपको dual tone wheel cover मिलेगा, साथी connect next infotainment system मिलेगा, जो कि हर्मन की तरफ से बना है, और उसके अंदर 4 speaker मिलेगे, और यह FM, USB, AUX input और iPod को भी support करेग साथी इसमें Bluetooth भी मिलेगा, और स्टेरिंग पे music and phone controls भी मिलेगे, और इसके अंदर smartphone application का भी infotainment system में connect मिलेगा, साथी rear parking sensors मिलते हैं, और remote center locking भी मिलेगी, और 4 power windows हो जाते हैं, साथी electrically adjustable ORVM होंगे, मगर वो manually retractable होंगे, साथी आपको USB charger भी मिलता है front में, अब next variant है XT, जिस जो कि पिछले variant से 75,000 रुपीज मेंगा है, इसके अंदर feature subgrade मिलेंगे, आपको roof rails, साथी body color door handles, और shark fin antenna मिलता है, साथी interior में automatic climate control मिलेगा, साथी rear AC vents भी मिल जाते हैं, और अब electrically adjustable के साथ साथ आपको electrically foldable भी ORVM मिलेंगे, और पीछे के दरफ आपको 12V charging point भी मिल जाता है, और glove box, cool glove box के साथ आएगा, अब इसका top end and final variant है XZ plus, जिसका price है petrol में 8,45,000 रुपीज जो कि पिछले variant से 1,15,000 रुपीज मेंगा है, और diesel में price है 9,30,000 रुपीज जो कि पिछले variant से 1,16,000 रुपीज मेंगा है, अगर आप इसमें dual tone roof color चाहते हैं, तो 15,000 और देखे ये टाइम में running lights मिलेंगी, साथ ही GPS सिस्टम भी add हो जाता है, और इसके अंदर 16 इंच diamond cut alloy wheels मिलेंगे, साथ में front sliding armrest मिलता है driver side के लिए, और rear seat में भी armrest मिलेगा, जिसमें 2 cup holders मिलते हैं, साथ ही rear seat 60-40 ratio में split होके fold भी हो सकती है, साथ ही 6.5 इंच का floating touch screen मिलेगा, उसके साथ 8 speaker system होगा, जो कि android auto को भी support करेगा, साथ ही ये messages को read out भी कर सकता है voice command system से, और ये voice command system music को change करने के लिए और climate control को adjust करने के लिए भी use हो सकता है, साथ ही 6.5 इंच की touch screen में आप image and video playbacks भी कर सकते हैं, साथ ही इसके अंदर voice alerts मिलते हैं, अगर आपका दर्वाजा खुला रह जाता है या फिर seat belt नहीं लगाई, साथ ही अगर fuel low हो जाता है, या फिर service अभी बाकी है आपकी और इसके लावा parking brakes भी अगर नहीं हटे हैं, तो भी आपको voice alert मिलेगा, उसके लावा इसके अंदर parking sensors और parking camera भी add हो जाता है, साथ ही front fog lamps मिलेंगे, जो की cornering assist के साथ आते हैं, साथ ही rear fog की काफी feature मिलेगा, जो की wrist band की तरह है, और साथ ही push button start stop का भी feature मिलता है, तो खेर दोस्तों मुझे लगता है कि आपको वीडियो काफी पसंद आई होगी, अगर पसंद आई है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक दें, और अगर आप यहाँ पे new हैं तो subscribe करना ना भूलें, तो यह थी सारी Tata Nexon की जानकारी features की और prices की मुझे उमीद है कि आपको इससे काफी मदद मिलेगी आपके buying decision में, और आपसे एक खास बात कहना चाहूंगा, अगर आप Tata Nexon में interested हैं, तो हमारे नीचे description में दिये गए, contact number पे ज़रूर contact करें या फिर link पे click करें, जिसकी व video channel काफी आगे से तेजी से बढ़ रहा है, और आप सभी को मैं धन्यवाद करना चाहता हूं, जो कि हमारे साथ जुड़े हुए हैं और लगादार जुड़े रहेंगे, तो फिलाल अभी मैं चलता हूं, good bye, good luck and safe